सब्सक्राइब करे टीम पाडी स्टार चैनल को और प्रेस करे इस बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो गाइज मैं राहुल टीम पाडी स्टार यूटूब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ और आज की नई वीडियो में आज आपके लिए क्या है है एच एफ और नेटवर्क प्लेट जो की होने वाले है रियल आडियो ब्रेंड की और न्यूट्रॉन प्लस की तो आज की वीडियो में करने वाले है इसकी रिव्यू अन्बॉक्सिंग और टेस्टिंग के साथ आपको यह HF और Network Plate दिखाने वाले हैं तो वीडियो को ज़रू देखिए उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट करें तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको इसके सभी प स्पैसिफिकेशन है वह मैं आपको दिखा देता हूं बॉक्स पर पूरी मेंचन है पावर रेटिंग की बात करें तो 40W की पावर रेटिंग होने वाली है वन इंच थ्रॉट होने वाली है और 80W इसकी पीजियम पावर मलब सभी आपको यहां पर बॉक्स पर पूरी मिल जा कैसी होगी वह भी आपको मैं दिखा देता हूं तो ओपन करिए पैकेजिंग काफी जबरदस्त है यह देखिए न्यूट्रॉन ब्रैंड की आपको हैच फ मिले वाले टर्मिनल्स आप देख सकते हैं यहां पर और मैगनेट साइज देखिए बॉक्स पर आपको पहले ही बता सब कुछ यहां पर आपको सब कुछ यहां पर बात करें तो यहां पर आपको स्पैसिफिकेशन मिल जाएगी आपको सब कुछ यहां पर बॉक्स पर मिल जाएगा और ओपन करते हैं किस प्रकार की इनकी क्वाल्टी है तो यह देखिए हैच फ देखिए आपको क्वाल्टी ठीक ठाक है काफी और रियल ऑडियो ब्रेंड की आपको मिलने वाली है 450 वाकि आप यहां पर देख सकते इनकी क्या क्या रिजिस्टेंस होने वाली है उसके बाद दूसरा बात रही प्राइस की तो प्राइस में आपको सभी के प्राइस आपको डिस्क्रिप्शन में मैंचन कर दूँआ तीनो नेटवर्क के प्लस तीनो एच फ के तो पूरा जो प्राइस है वहां पर आपको मैंचन मिल जाएंगे अपडेटिड प्राइस D518HF होने वाली है और इसकी स्पेसिफिकेशन में आपको दिखा देता हूं यह है वो स्पेसिफिकेशन PGM पावर आपको 160W, 1-inch के और मैगनेर साइज इससे बढ़ जाता है 134 mm का और वोईस कोईल पिछली वाली में 1.75 थी इसमें आपको 2.0-inch की CCAW आपको sensitivity भी आपको मिल जाएगी हां पर सारे सब कुछ box पर proper mention है तो आप इसका string sword ले सकते हैं और चेक कर सकते हैं पिछली वाली से इसमें कितना difference होने वाला करते हैं इसको on box तो देखिए brand neutron plus model name D518 impedance 8 home terminals के साथ आपको यह मिलने वाला है और magnet size देखिए आप और सेम आपको steel में आपको आगे से print मिलने वाला है इसकी आप network की बात करते हैं कि network plate company कौन सी provide कराती है तो वह भी देख लेते हैं तो यह है वो network real audio brand के साथ आपको network मिलने वाली है और इसकी जो specification है तो वह specification है यह देखिए आपको 120 watt maximum output और टू इंच का ठोट होने वाला है और आट इंच की मतलब आट ओम पर यह वर करने वाला तो इसको भी अनबॉक्स करते हैं और यह थोड़ी सी heavy होने वाली है पहले से देखिए पीछे भी आपको real audio 750 एन आट ओम की होने वाली है और यहां पर आपको मतलब सभी शोल्डिंग की गई है जो कि प्रॉप पर बताते कि इन और common का कौन सा होने वाला है अच्छेप और यहां पर देखिए आगे से वही सेम ब्रेंडिंग के साथ आपको मिलने वाला है और यहां पर आपको इस टाइब से company ने इनको fitted किया है क्वाल्टी यह भी काफी अच्छी है पहले वाली से थोड़ा सा heavy होन मिलने वाली है और इस टाइब से आपको यह network इसके साथ मिलेगी अगर आप combo लेते है तो तो यह थी seven four five fifty के साथ लगने वाली एचेफ पांसो अठारा के साथ आब आती है में जो सबसे बड़ी होने वाली है सेवन फिफ्टी प्रोफेशनल सेम आपको सेवन फिफ्टी इंपिडेंस आपका वही एट ओम होने वाला है और इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो थ्रॉट दो इंच पहले वाले की जो थी वन इंच थी और पावर रिटिंग 110 वाट पीजम पावर 220 वाट होने वाली है और इसका जो वाइसको साइज है वो 3.0 इंच CC AW मेगनेट साइज 170 mm करते हैं इसको भी अन्बॉक्स कैसा इसका रिजल्ट होगा वो भी आपको देख लेते हैं कैसी कंपणी ने इसको पैकेज कर रहा है पैकेज तो काफी सांदार है यह देखे एलन की के साथ आपको यह मिलने वाली है और सभी स्कूज इसके साथ आपको बॉक्स के अंधर ही मिलता है बाकी एच अच को बाहर निकालते ह है और बैक से दिखाते हैं आपको पहले सबसे तो यह भी न्यूट्रॉन प्लस डीफिफिटी इंपिडेंस आपको इसके साथ प्लस टर्मिनल्स और क्वालिटी काफी शांदार इस एच फ की उने वाली है कॉम्पेटिशन की लेवल की आपको यह मिलने वाली है और कॉर्ण इसकी इसकी वी क्वाल्टी ओने वाली और इसकी अब नेटवर्क दिखाते आपको। कौन सी कमपनी के साथ प्रोवाइड तरहाती है तो नेटवर्क है यह बॉक्स पैक आपको सेम मिलेगा सबीका लेकिन क्वाल्टी जो होगी वह अंदर से काफी चेंज मिलने वाली है 1200 watt की maximum wattage होने वाली है और जो इसका impedance है वो 4 ohm पर वर्क करने वाला है slope आप सारी specification आपको box पर मिल जाएगी करते हैं इसको भी unbox और कैसी quality रहेगी वो भी देख लेते हैं 1200 watt LF 4 ohm पर यह वर्क करती है और इस तरीके से आपको यह quality मिलने वाली है यहां पर आपको एक fuse भी मिल जाएगा fuse type light indicator type का दोनों side जो कि आप और पीछे से भी देख लिए आप किस तरीके से इनका बोर्ड होने वाला है यह देखें तो quality का फिस सांदर है इस जो नेटवर्क की तो यह इसके साथ compatible आपको मिलने वाली है बाकी प्राइस की बात तो मैं प्राइस आपको सभी का description box पर दूँगा क्योंकि काफी अलग अलग प्राइस होने वाले सभी नेटवर्क के अब एक चीज़ और मैं आपको लास्ट में बताता हूं सबसे पहले आपने यह सभी नेटवर्क और एचप देखी तो आपको quality कैसी लगी नीचे comment में जरूर बताए आपको मैंने बड़ी आपको नेटवर्क और एचप दिखाई थी बट आपके लिए एक नेटवर्क प्लेट छूट गई थी जोगी आप रियल ओडियो ब्रेंड की डी 26 की काफी लोग डी 26 की भी नेटवर्क एचप मांगते हैं तो यह वो नेटवर्क होने वाली है डी 26 की आपको मैं दिखा देता हूं इसकी स्पैसिफिकेशन किस प्रकार की 30 watt maximum होने वाला है आट ओम पर वर्क करने वाली है एक इंच थॉट होने वाला है चमड अंली तो इसको भी अन्बॉक्स करते हैं और कैसी इसकी क्वाल्टी होगी वह भी देख लेते हैं ऐसे देखिए यह नेटवर्क होने वाली है काफी अच्छी क्वाल्टी यह भी रहने वाली है और आपको मैं दिखा देता हूं स्क्रीन पर देख सकते आप जिनको पता है उनको पता ही होगी कैसी क्वाल्टी इनकी है बाकी यह थी जो कि आप एक साथ इसको लगा सकते रही आप काफी लो तो गाई जैसे कि आपने देखा मैंने आपको सभी HF और नेटवर्क प्लेट दिखाई थी अब रही प्राइस की बाद तो प्राइस में आपको बता देता हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर आपको प्राइस मिल जाएगा वहाँ सभी HF और नेटवर्क प्लेट के म और एक चीज और बता देता हूँ कि अगर आपको HF के लिए डाइफ्राम चाहिए हो तो डाइफ्राम भी आपको सभी यहां पर अबलेबल मिलने वाले है तो आप यहां पर आके विजीट कर सकते है शॉप एड्रेस में आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दू करा दूँगा और लाल किला मसूर जगाए है यहां पर आप आके इनकी शौप पर आके सभी प्रोड़क्त डीजे से रिडेक्टिटिट आइटम आपको यहां पर मिल जाएंगे तो कोशिश करिए आप शौप पर आके विजिट करिए उसके बादि आप प्रोड़क को जान पाएंगे कि किस तरीके से इनके प्रोड़क्त होने वाला है बाकि आज की वीडियो में इतना ही आपको वीडियो कैसे लगी नीचे कॉमेंट में जरूर बताए और कौन-कौन सी वीडियो आप रियल और ब्रैंड की देखना चाहते हैं तो मैं कोशिश करूंगा कि जल्द उस नई वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर गूड बाई फ्रेंड्स